नमस्कार, बंसल न्यूज के स्पेशल सेगमेंट बहस गर्म में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इंदौर, जिसे मध्य प्रदेश में सत्ता का गढ़ कहा जाता है, और ये या यूं कहा जाए कि यहीं से कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश की राजनीति की दिशा और दशा भी तय होती है, वहां पर इन दिनों लोकसभा चुनाव को लेकर माहौल गर्म है। माहौल गर्म क्यों है, यह वजह भी आप जानते हैं। दरअसल चुनाव के बीच में ही कांग्रेस के जो कैंडिडेट हैं वो कांग्रेस का दामन छोड़कर बीजेपी का साथ थाम लेते हैं और इसे लेकर बहस गर्म भी है। लेकिन इन सब के अलावा कई मुद्दे ऐसे भी हैं जो हर चुनाव में प्रभाव डालते भी हैं। चूंकि लोकसभा का इलेक्शन है, एक तरफ है केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो दूसरी तरफ राहुल गांधी। हालांकि ये मुकाबला एनडीए वर्सेस इंडिया गठबंधन के बीच में भी है। लेकिन इंदौर की सियासत में कौन से मुद्दे हैं? क्या दल बदल का मुद्दा इस बार के इलेक्शन में गर्मा रहा है? क्या Akshay Bam के बीजेपी ज्वाइन करने का मुद्दा इस बार गर्मा रहा है? इस पर बहस करेंगे। हमारे साथ कांग्रेस और बीजेपी के तमाम जो नेता हैं वो मौजूद रहेंगे, कार्यकर्ता वो मौजूद रहेंगे और इसके अलावा कुछ पॉलिटिकल एनालिसिस के तौर पर वरिष्ठ पत्रकार भी हमारे साथ जुड़ेंगे, कुछ गणमान्य लोग भी। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत चूंकि करते हैं कांग्रेस के नेताओं से ही, क्योंकि मुद्दा यही है कि कांग्रेस के कैंडिडेट ने ज्वाइन कर ली है बीजेपी। आखिर कांग्रेस इस बार NOTA को प्रमोट क्यों कर रही है? क्या वजह है कि इंदौर में कांग्रेस जोर लगा रही है, जनता से अपील कर रही है कि NOTA को वोट डालें? चलिए शुरुआत करते हैं राकेश सिंह यादव जी से। राकेश जी, क्या कुछ मानते हैं, कांग्रेस के सामने एक ही ऑप्शन है अब सिर्फ NOTA, NOTA और NOTA.
देखिए, सबसे बड़ी बात जो हुई है कि मतदाताओं का जो मत का अधिकार था वो छीन लिया गया। ये पहली बार लोकतंत्र के इतिहास में हुआ है कि जब भारतीय जनता पार्टी अगर ये जानती थी कि वो चुनाव जीत रहे हैं तो फिर कांग्रेस के उम्मीदवार को उनको ले जाने की जरूरत ही नहीं थी, आवश्यकता ही नहीं थी, या उनको कोई खतरा था कि चुनाव हार रहे हैं, ऐसा भी मुझे नहीं लगता। तो इसके बाद ऐसा करना, इसका मतलब है कि एक माफिया तंत्र जैसा बम्बई या महाराष्ट्र में होता है, डेवलप करने की कोशिश है। जो बीजेपी की वरिष्ठ नेता पूर्व लोकसभा अध्यक्ष ने भी इस बात को स्वीकारा है कि यह करने की आवश्यकता नहीं थी, हम चुनाव लड़ रहे थे और चुनाव जीत रहे थे, फिर आप क्यों सामने वाला कैंडिडेट उठा के लेके आए। तो मतदाताओं में एक ये रोष है कि मेरा मत सामान्य मतदाता के तौर पे, चाहे मैं बीजेपी को दूं या कांग्रेस को दूं, लेकिन मुझे मत देने का अधिकार था, लेकिन अब वो अधिकार समाप्त हो गया है। यानी संदेश ये दिया है कि हम जो चाहेंगे वो करेंगे, हम जो चाहेंगे वैसा माफिया राज स्थापित करेंगे, आपके वोट की हमें आवश्यकता नहीं है, हम तो जीते हुए हैं। ठीक है, ये राजशाही में होता था, ये तानाशाही में होता था, लेकिन लोकतंत्र में पहली बार हुआ, इसलिए कांग्रेस आज NOTA को जनमानस में ले जाके बता रही है कि आपको अपने मत की ताकत दिखाना है, आपको ये दिखाना है कि NOTA देने के बाद जो भारतीय जनता पार्टी अहंकार में चूर है उसके अहंकार को चूर चूर करना है।
चलिए, ये कांग्रेस के आरोप है, लेकिन क्या कुछ कहेंगे आप, कैसे देखते हैं इनके आरोपों? कह रहे हैं कि लोकतंत्र की हत्या करने का काम किया है बीजेपी ने।
देखिए, कांग्रेस लोकतंत्र की बात कर रही है। सन सतहत्तर के अंदर लोकतंत्र की किस प्रकार हत्या हुई थी ये, ये इनसे पूछिए। दूसरा, ये NOTA की बात कर रहे हैं। इंदौर की जनता आप देखना तेरह तारीख के रोज कितने वोट डालेगी। NOTA क्या है? NOTA वो है कि हमारे घर में शौचालय होते हुए हम पेंट के अंदर पोटी कर दे, उस प्रकार NOTA. और इंदौर की जनता जानती है, वो पेंट के अंदर पोटी करना नहीं जानती है। और वास्तव में देख लेना आप समय के अंतर्गत कि जिस प्रकार इंदौर स्वच्छता के अंदर नंबर वन है, आने वाले समय के अंदर ये वोटों के अंदर और ऐतिहासिक रिकॉर्ड यहाँ पर शंकर लालवानी जी जीतेंगे। और आज कांग्रेस से देखा नहीं जा रहा है। अरुण गगन पर महाप्रगति का फिर मंगल गान उठा, करवट बदली अंगड़ाई अंगड़ाईली, सोया हिंदुस्तान उठा। इनको जो हिंदुस्तान सोया हुआ है वो जाग गया है, इनको ये समझ में नहीं आ रहा है। और हिंदुस्तान की जनता आज जाग चुकी है और आने वाले समय के अंदर हम चार सौ पार निश्चित होंगे।
चलिए, NOTA कोई टेंशन बढ़ा रहा है बीजेपी की, क्योंकि जिस तरीके से प्रमोट कर रही है कांग्रेस, से कहा जा रहा है कि इंदौर रिकॉर्ड बना सकता है NOTA में।
देखिए, पहली बात तो कि ये जो NOTA NOTA चिल्ला रहे हैं ये इनकी मजबूरी है। अक्षयकांति बम के भाजपा ज्वाइन करने के बाद भी इनके पास मौका था कि ये डमी कैंडिडेट को सपोर्ट कर सकते थे, जो बचे हुए दूसरे कैंडिडेट थे उनको सपोर्ट कर सकते थे, लेकिन किसी और का भला ना हो, हमारा चाहे बुरा हो जाए, इतने गुट सक्रिय हो जाते कांग्रेस में कि उसके बाद ये कांग्रेस की जो पीठ पीछे की हकीकत है ये सबके सामने आ जाती। इसलिए इन्होंने एक सेफेस्ट ऑप्शन चुना कि नुकसान किसी का होगा नहीं, बुराई किसी की होगी नहीं और एक चेहरा नहीं है, इसलिए जितने भी आपको अलग अलग दल के कांग्रेसी दिखाई दे रहे हैं वो सब इसलिए एक साथ आके खड़े होने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी का भला नहीं हो रहा है। कांग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो किसी का भला नहीं कर सकती है। रही बात NOTA पे वोट करने की, तो मैं आज आपको फिर ये बात दोहरा रहा हूं कि चलिए अगर हम आंकड़ों की भी बात कर लें, इंदौर में इंदौर में अट्ठारह लाख से ज्यादा वोटर हैं। अगर 50 परसेंट का वोटिंग परसेंटेज भी अगर आ जाता है तो भी इंदौर में शंकर लालवानी जी आठ लाख से ज्यादा वोट से जीत रहे हैं।
चलिए, ये बड़े कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। एक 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 जवाब इधर से लेता हूँ। ये एक बड़ा सवाल है कि ये कह रहे हैं कि लाखों मतों से जीते, जीतेंगे बीजेपी के कैंडिडेट। जी
भैया, आपको पहले से आपको माँ अहिल्या की नगरी में आपका स्वागत है। सबसे पहले मैं कहना चाह रहा हूँ
मैं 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 आ रहा हूँ राकेश जी, आपके पास आ रहा हूँ। जी।
पंद्रह लाख की घड़ी पहनकर फॉर्चूनर में घूमकर इस तरह का जो उनने कृत्य किया है वो पूरी तरह से गलत है। दूसरी चीज़, उनको इस तरह से काम करना नहीं चाहिए था और उनके माथे में पूरी तरह से गद्दार लिखा गया है। वो भले ही कहीं पे भी घूमे, लेकिन इंदौर की जनता उनको गद्दार के रूप में ही जानेगी, पहचानेगी कि उनने इस तरह का गलत कार्य किया है और जनता ने पूरी तरह से मत बना लिया है। अगर आपके वीडी शर्मा ने उनको अभी खोटा सिक्का बोला है, आप ये बताइए कि आपके सर्व सम्मान हमारे भी आदरणीय ताई है, उनने तक विरोध कर दिया था कि ऐसा करने की जरूरत क्या थी। ये जो है कंपनी जो चल रही है आपकी आर के कंपनी, आर के कंपनी, वो सब इनका ही रहा है और इससे पूरी जनता भी पूरी तरह से नाराज है और आगे आपको खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
चलिए, खामियाजा कौन भुगतेगा ये वक्त बताएगा। जी, आपको सवाल पूछ रहे हैं।
मेरा ये कहना है कि भाजपा के एक नेता अभी बोल रहे हैं कि अठारह लाख मत हैं। शंकर लालवानी जी सुनेंगे तो बेहोश हो जाएंगे। <laughs> मत कितने हैं ये भी देख ले। दूसरी बात, या जितने नेता हैं बीजेपी के, इनसे पूछ लीजिए बूथ कितने हैं, बूथ कितने हैं लोकसभा में, बता दें तो मैं प्रणाम करता हूँ, पूछ लीजिए।
चलिए, ये, ये बूथ वाला सवाल भी ले लेंगे, लेकिन क्या मुद्दे हैं? हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर बड़ी संख्या में जो है वो आ, महिला शक्ति भी है, खासतौर पर जिस तरीके से महिला आरक्षण की बात भी होती है। क्या कुछ आपको लग रहा है इस बार इलेक्शन में कितना प्रभाव देखने को मिलेगा, कौन सी पार्टी हावी नजर आ रही है?
बिल्कुल, इसमें कोई डाउट ही नहीं है कि बीजेपी पूरी तरह से हावी है और महिला सशक्तिकरण पे उन्होंने जो काम पिछले सत्तर सालों में कांग्रेस कभी नहीं कर पाई, कभी उनकी विचारधारा नहीं थी, उसको उन्होंने कर दिखाया है। And I am hundred percent sure कि अगर हम, जो कि हमें विजय मिलनी ही है, तो उसके बाद एक समय ये भी आएगा कि why not fifty fifty की भी हम बात करने की स्थिति में रहेंगे। तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने बहुत बड़ा काम किया है महिला सशक्तिकरण का, महिलाओं का राजनीतिक सशक्तिकरण, और तो और डिफेंस जैसी सर्विसेज में भी आज महिलाएं इतनी आगे हैं, तो वो सत्तर सालों में कभी नहीं हुआ और अभी हुआ है, तो इसका श्रेय पूरा माननीय प्रधानमंत्री जी को जाता, जाता है। उसके अतिरिक्त आप उल्टा ये देखेंगे कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनकी मानसिकता महिलाओं के प्रति क्या है, और ऐसी महिला जो इतने सालों से उनके ही दल को सेवाएं दे रही थी, उसके प्रति अगर उनकी मानसिकता ये है तो एक आम औरत के प्रति उनकी विचारधारा कैसी है, ये उनका नेतृत्व अपने आप में समझाता है। और ये उनका ही कमज़ोर नेतृत्व है, उनके शीर्ष नेतृत्व की कमजोरी है कि वो अपने कैंडिडेट को सपोर्ट नहीं कर पाए, संभाल नहीं पाए, और आज वो ताई के बयान को तोड़ मरोड़ के अपने फेवर में यूज़ करना चाह रहे हैं।
चलिए, कह रहे हैं कि बयानों को तोड़ मरोड़ को पेश किया जा रहा है, क्या मानते हैं आप, किस तरीके से देखते हैं? एक तरफ NOTA कांग्रेस प्रमोट कर रही है, दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि लाखों मतों से जीतेगी बीजेपी।
क्या होता है कि मीडिया ने कहीं तोड़ मरोड़ के पेश नहीं करा। ये क्या है कि अब अपना मुंह काला हो गया ना, तब दूसरे को भी वो वैसा काला काला दिखा रहा है मुंह। क्या अब ताई जी की जो मुंह में कांग्रेसियों ने जुबान डाल के नहीं बोला था। ये इंदौर की संस्कृति है, माँ अहिल्या की पावन नगरी है और ताई जी माँ अहिल्या का दूसरा रूप है इंदौर में। ये आप देखिएगा, उन्होंने सच बोला और इसलिए इनको क्या है, नीचे से ऊपर तक मिर्ची लग गई। इनको इनके कार्यकर्ताओं पर भरोसा नहीं था, इंदौर की जनता पे भरोसा नहीं था, इसलिए तो अगवा करके इन्होंने Akshay Bam को ले गए और उसका नामांकन वापस कर दिया।
अपहरण हुआ है सीधे तौर पर, बहुत बहुत बड़ा आरोप लगा रही है कांग्रेस कि आपने जो है वो कांग्रेस प्रत्याशी का अपहरण किया है।
कांग्रेस प्रत्याशी खुद बोल रहा है कि जब मुझे पहली बार प्रत्याशी बनाया गया था तो मेरे ही लोगों ने मुझे सपोर्ट नहीं किया। पहले दिन भी मैं बैठा रहा, दूसरे दिन भी बैठा रहा, तीसरे दिन भी बैठा रहा। जब मैं सभाओं के लिए बोलता था तो कोई कांग्रेसी मेरे सपोर्ट में आया नहीं है। सभाएं उन्होंने मुझे करवा के दी नहीं है। जनसंपर्क में मेरे साथ कोई कांग्रेसी साथ नहीं दिया, तो कांग्रेस से हताश होकर ही बीजेपी में आए और आज जो मान सम्मान उनको बीजेपी में मिल रहा है वो शायद सम्मान उनको कभी भी कांग्रेस में नहीं मिला था।
क्या मुद्दों पर भी होगा इस बार का इलेक्शन? आपको नजर आ रहा है कि मुद्दे इस बार प्रभाव डाल पाएंगे?
बिल्कुल सर, बिल्कुल प्रभाव डाल पाएंगे, क्योंकि हम यहाँ से बैठ के मोदी जी के विजन को विजुअलाइज कर सकते हैं, चाहे वो स्वास्थ्य की बात हो, चाहे वो एजुकेशन की बात हो, चाहे वो महिला सशक्तिकरण की बात हो, हर मुद्दे पे उनका एक विजन है और हम उस विजन को लेके आगे बढ़ते हुए जाना चाहते हैं। अगर NOTA की बात करें तो वो जो कह रहे हैं, ये तो गला घोटना हो गया हमारे मत देने के अधिकार को। आपका घर जल रहा है खुद अंदर, तो आप पड़ोसी के घर में भी आग लगा दीजिए, है ना? ऐसा नहीं कर सकते।
तो ये ये कह रहे हैं कि पड़ोसी के घर में अगर आग लगा दे आपका घर जल रहा है, तो ऐसा कुछ काम कर रही है कांग्रेस।
पड़ोसी के घर में आग लगा दे,
अगर आपके घर में आग लगी तो क्या आप दूसरे पड़ोसी के घर में भी आग लगा देंगे क्या?
ये तो मोदी जी का काम है, वो तो शुरू से कर रहे हैं। गुजरात देखा, उसके बाद अनेक उदाहरण देखे। आग लगाना बीजेपी का शुरू से दायित्व रहा है। मंदिर का भी जो ठेका ले रहे हैं कि हमने बनाया, उसकी शुरुआत तो आग लगाने से करी, पूरे देश को बांट दिया हिंदू मुस्लिम में। उसके बाद बनाया, उसके बाद उसके बाद भगवान भगवान राम को जब लेके आए तो भगवान राम को वो लेके आ रहे हैं जो इनको राम लेके आए हैं धरती पे, वो बोलते हैं
मंदिर मंदिर का श्रेय ले रही है बीजेपी, ये कह रहे हो।
सत्तर सालों से कांग्रेस ने किया क्या है? अभी राम मंदिर हमने बनाया, आपने ताले खुलवाए, हम मानते हैं, लेकिन आपने उसकी प्रोसेस को आगे क्यों नहीं बढ़ाया? और आप, आपने इनविटेशन ठुकरा दिया। राहुल गांधी ने, राहुल गांधी को इनविटेशन पहुंचाया था, उन्होंने ठुकरा दिया। वहाँ वो कहाँ गए? आप अपना परिवार संभालें, आप हम लोगों पे आरोप ना लगाएं।
क्या इस बार राम रा, राम के नाम पर मिलेगा वो वोट आपको लग रहा है?
आपको बता रही हूँ, जो पक्के हिंदुत्व जो कांग्रेस में पे हैं, जो पदाधिकारी हैं, वो उनको अंदर से जो आत्मा बयां करती है कि नहीं एक हिंदुत्व भी है, वो इसलिए आप भाजपा में आए। उनको किसी ने फोर्स नहीं किया, हम आमंत्रण देने नहीं गए, वो खुद स्वयं आए हैं बीजेपी में। क्यों? क्योंकि उनको लग रहा है कि हम हम हिंदुत्व के विरोध में कैसे जा सके। कांग्रेस उनको राम मंदिर तक का जश्न नहीं बनाने दिया, वो घर बैठ के सिर्फ टीवी में देखते रहे। ये ये कारण है कि मोदी लहर, मोदी जी इसलिए सबके लिए पूजनीय इसलिए हुए हैं।
चलिए, हमारे साथ लक्ष्मीकांत पंडित जी भी हैं, वरिष्ठ पत्रकार। पंडित जी, कैसे देखते हैं ये जो सियासी सीन हुआ है इंदौर में, इसे कैसे इंदौर की जनता देख रही है और आने वाले चुनाव में हो क्या रहा है?
हाँ बिल्कुल पीयूष जी, हम <clears throat> दोनों पक्षों को सुन रहे हैं और मुझे लगता है कहीं ना कहीं नैतिकता के उसके पैमाने पे देखें तो आम जनता को कहीं ना कहीं बुरा लगा है कि इस प्रकार का घटनाक्रम नहीं होना चाहिए। लेकिन राजनीतिक गतिविधि अलग होती है, राजनीतिक चालें अलग होती है, सभी अपने अपने तौर पे खेलना चाहते हैं। उस तौर पे भाजपा अपने आप को सही साबित करने में तुली है। और जैसे कि हमारे पार्षद महोदय ने जो है कविता भी सुना दी है, पोटी तक आ गए हैं, तो जो भाषा का जो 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 भाषा की
संस्कार संस्कार का चित्रण हो गया है। ये कांग्रेस कभी नहीं करती थी इस तरह की बातें जो आज लाइव टीवी पे जनता सुन रही है।
जो भाषा की कलात्मकता है वो कहीं ना कहीं भाजपा है और इसी कारण।
उदाहरण देने के भी तरीके देख लीजिए आप क्या होते हैं। ऐसे उदाहरण तो कभी जिंदगी में नहीं दे सुने मैंने, पहली डिबेट में ऐसा उदाहरण सुन रहा हूँ। ऐसे उदाहरण, इस तरह के उदाहरण हमने कभी नहीं सुने ना। ऐसे संस्कार रहे, एक स्तरहीन बात पे कभी भी कांग्रेस नहीं जाती, एक स्तर पे हर बात का जवाब देती है। राम मंदिर के मसले पे बहुत सीधी बात है कि जब राष्ट्रपति को ही नहीं बुलाया, राष्ट्रपति को आमंत्रण दिया, लेकिन राष्ट्रपति क्यों नहीं आई आज तक स्पष्ट नहीं हुआ। तो भारतीय जनता पार्टी का जो कार्यक्रम था राम मंदिर का, उसका बहिष्कार कांग्रेस ने करा, भगवान श्री राम का बहिष्कार नहीं करा।
चलिए, कुछ आम आदमी पार्टी के तमाम नेता है, उनसे भी कुछ सवाल ले लेते हैं। क्या कुछ कह रहा है इंदौर का चुनाव, ये जो सीन हुआ है उसे आम आदमी की नजर से कैसे देखा जाए?
देखिए, ये जो सूरत में हुआ, खजुराहो में हुआ, इंदौर में हुआ, पुरी में जो हो रहा है, ये सिर्फ भारतीय जनता पार्टी का लिटमस टेस्ट है। ये नहीं चाहते कि आम जनता अपना अधिकार का उपयोग करे और वोट देने जाए, तो आम जनता के अधिकार का उपयोग का इन्होंने लूट मचाई है, उनका अधिकार छीना है। तो इंदौर की आम जनता इनको अच्छी तरह से जवाब देगी।
क्या आप क्या मानते हैं? क्या
सर एक बात बतलाइए, इंदौर में लोकसभा भाजपा कब से जीत रही है, है ना?
1990 से
अभी तक किसी ने कोई रोका? भाजपा अपने आप को बढ़त में ला रही थी, तो अब के इंदौर में क्या जरूरत पड़ गई चलते चुनाव में उसको उठा के लाना, नामांकन वो करवाना? तो जब भाजपा जीत रही, जरूरत ही नहीं थी ये करने की।
जवाब भी लेंगे। हमारे साथ में परमानंद तोलानी जी हैं जो इस वक्त निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में मैदान में। तोलानी जी, क्या कुछ देख रहे हैं? बीजेपी तो कह रही कि हम जीत रहे हैं और कांग्रेस कह रही कि NOTA में बटन दबाइए।
भाई, जब से चुनाव की घोषणा हुई है, जब से भारतीय जनता पार्टी एक ही गाना गा रही है कि हम आठ लाख से जीत रहे हैं, उनको कैसे मालूम है आठ लाख से जीतेंगे? मतलब मशीनों में कुछ ना कुछ सेटिंग करी होगी तभी तुमको मालूम है। परफेक्ट आंकड़ा कैसे बता रहे हैं ये लोग कि साहब हम आठ लाख से जीतेंगे। नहीं, एक मिनट, आ, आ, इसके बाद कांग्रेस दूसरी गलती कर रही है, वो NOTA का प्रचार कर रही है तो लोग NOTA को वोट देंगे, आगे चल के लोग कांग्रेस को भूल जाएंगे। तो कांग्रेस ने जो गलती करी है, बीजेपी भी वही गलती कर रही है। ये दो ही पार्टियां भ्रष्ट है कुल मिलाकर, ये दो ही पार्टी भरोसे लायक नहीं है।
तो क्या जनता क्या करे साहब?
जनता निर्दलीय को वोट दे।
चलिए जी, आप कुछ कह रहे थे।
देखिए, जो अभी देश में चल रहा है, ये लोग बोले पहले 400 पार, क्योंकि एक साइंटिफिक मतलब मनोवैज्ञानिक ऐसा हो गया 300 तो हमारी आ ही जाएंगी, इनकी 200 से भी कम आ रही है। देखिए, ये इनको केवल सत्ता चाहिए। अगर हिंदू, अगर गाय काटने वालों से चंदा लेते हैं, महिला अत्याचार पे हमेशा महिलाओं पे मणिपुर में दिक्कतें हो रही हैं, उनको नग्न घुमाया गया ना महिलाओं के लिए है। अब हिंदूवादी उस पर आ जाए तो गाय काटने वालों से ले रहे हैं, इनने पाकिस्तान से भी चंदा लिया है एक, ठीक है ना, है ना। और तीसरी बात और, अभी डरे हुए हैं प्रधानमंत्री जी, वो, वो कहने लग गए अब स्थिर सरकार, पहले कहते थे
अरे बिरयानी तो खाई थी कि नहीं खाई थी?
जी जी, आप क्या कुछ कह रहे हैं?
400 पार।
बिरयानी की बात आई है।
ये कह रहे हैं जो आरोप इन्होंने लगाए हैं अनुराग यादव जी ने, ये कह रहे हैं कि झूठ है, कोई चंदा नहीं लिया ना पाकिस्तान से। अरे बिरयानी खाने तो गए थे, वो भी क्या झूठ था?
चलिए, पाकिस्तान की एंट्री हुई है। ये एक, एक, एक बड़ा बड़ा यहाँ पर आरोप है कि पाकिस्तान से भी चंदा लिया है बीजेपी ने।
देखिए मेरी बात सुनिए एक मिनट, अगर पाकिस्तान से हम चंदा ले लेते, भाजपा पाकिस्तान से चंदा ले लेती, तो पाकिस्तान राहुल गांधी जी के समर्थन में इतने नारे क्यों लगा रहा होता? पूरी पाकिस्तान एक छत्र राज करके राहुल गांधी और इनका समर्थन कर रही है, उसका कारण क्या है? ऑन, ऑन रिपोर्ट वो भाजपा को कोसते रहते हैं, क्यों राहुल गांधी जी का सपोर्ट करते रहते हैं? और ये इंडी, इंडी समर्थक ये गाय काटने की बात करते हैं, इनको बीफ के दो मतलब नहीं पता है कि गाय और भैंस दोनों के मीट को बीफ बोलते हैं। दूसरी बात, अब ये बात नहीं, दूसरी बात
मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर कांग्रेस के लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान से हम चंदा ले रहे हैं तो ये हास्यास्पद है। आज पाकिस्तान की स्थिति पूरे विश्व में सबको पता है,
कर देंगे, सवाल ले लीजिए।
पाकिस्तान की स्थिति पूरे विश्व में सबको पता है कि उनके खुद के घर में आटे दाल के पैसे नहीं है, वो पूरे जगह जाके वो फंड्स की मांग कर रहे हैं।
आरोप भी लगा रहे हैं कि राम के नाम पर आप वोट मांगते हैं। जी
ये लोग राम के नाम पे लगा रहे, फॉरेन अफेयर्स नहीं देख रहे, सोशल सिक्योरिटी पे काम नहीं कर रहे, गडकरी जी ने जो अभी इतना नहाई में प्रमोट किया उसको नहीं देख रहे। मतलब और भी तो बहुत सारे हम लोगों के लीडर्स हैं जो बहुत अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं। राम का नाम तो है ही, उनका तो आशीर्वाद है ही हम सब पर।
पाकिस्तान का खुद के ठिकाने नहीं तो वो हमको चंदा क्या देगा?
ये ये एक बड़ा सवाल है। जी जी, आप बताइए क्या कुछ मुद्दे हैं इस बार के इलेक्शन में? ये तो कह रहे हैं कि NOTA पर का बटन दबाइए।
देखिए, अपोजिशन के पास मुद्दे तो कुछ भी नहीं है लड़ने के। अब एक भारतीय जनता पार्टी एक में ऐसी पार्टी है जो देश हित में सोचती है और हर एक व्यक्ति के बारे में सोचती है। आज संपूर्ण योजनाओं को ले लें आप केंद्र सरकार की, तो देश हित में है, वो लोगों के हित में है। इनके पास कोई भी मुद्दे नहीं है। आप रामनवमी, राम मंदिर को मुद्दा बना रहे हैं, अलग अलग तरीके की चीज़ों को मुद्दा बना रहे हैं। कांग्रेसियों के पास या अपोजिशन के पास तो मुद्दे ही नहीं है कोई भी।
मुद्दा जी,
ये मानना है कि जिस तरह से ये बोल रहे हैं कि आठ लाख वोटों से हम जीतेंगे, इसलिए जीतेंगे क्योंकि मोदी से लेके नीचे तक जितने भी सांसद प्रत्याशी हैं पूरे भारतवर्ष में, वो जन जन तक मिलते जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, लोगों से वार्तालाप कर रहे हैं, उनको विश्वास है कि मोदी जी जीतेंगे।
भारत में इतना दम है कि पूरे पाकिस्तान को पाल ले।
ये, ये तो एक मुद्दा अलग है। राकेश जी, ये कह रहे हैं कि बीजेपी कह रही है कि आप आपके कैंडिडेट को ही संभाल नहीं पाए, ऐसे कैंडिडेट को जो है वो टिकट दे दिएगा जिसका कोई भरोसा नहीं था।
चलिए मान लिया है ना, बेकार कैंडिडेट था, हार रहा था, तो बेचारे दो जादूगर जो घूमते हैं शहर में, वो उसको क्यों उठा के ले गए? क्या उसका हलवा बनाएंगे? शंकर लालवानी को खिलाएंगे? क्या उसको कम वोट से हराना था इसलिए ले गए? ये भाजपा की अंदरूनी लड़ाई है। दो नेता जो हैं बीजेपी के, वो दोनों ऐसे नेता हैं जो चलती गाड़ी के पहिए खोल के जैक पे गाड़ी खड़ी कर देते हैं और खुद देखते हैं।
चलिए ये वक्त बताएगा। जी आप कुछ बोल रहे हैं।
कांग्रेस के लोगों को सिवाय जो भी हो बोले भारतीय जनता पार्टी कर रही, पर पिछले सत्तर साल के अंदर इन्होंने किया क्या देश के साथ, सिवाय तुष्टिकरण की रा, तुष्टिकरण की राजनीति इस देश के अंदर की है। तुष्टि तुष्टिकरण की राजनीति करके मुसलमानों को हमेशा झुंझुना पकड़ाया है और इसके अलावा उनके साथ भी न्याय नहीं किया। तुष्टिकरण की राजनीति करते करते आज ये गर्त में पहुंच गए और आज ये कहते हैं कि ये जो यहाँ की मूल मूल जो यहाँ का है वो यहाँ के लिए नहीं है और दूसरे लोगों के लिए बात करते हैं।
चलिए ये बात हो रही। चलिए आखिरी एक सवाल जी बताइए,
क्या बोल रहे थे भैया?
क्या क्या वो तो कह रहे हैं कि तुष्टिकरण की राजनीति में आगे है कांग्रेस।
भैया, हमने कांग्रेस ने कभी ना तो पाकिस्तान का साथ दिया, तुम्हारे प्रधानमंत्री गए पाकिस्तान के पास तो मिलने, बिरयानी खाने गए तुम तो, तुम आगे रह गए बिरयानी खाने गए, तुम तो यहाँ की बात करो ना, इतने क्यों डर रहे हो यार? नेहरू जी को रोते हो, पाकिस्तान को रोते हो। अरे तुमने तुम्हारा तुम्हारे दो कतिपय नेता इंदौर के,
शहर के विकास की बात कर लेते हैं, क्या कुछ हुआ है, क्या कुछ हुआ है इतने सालों में, उन्नीस सौ नब्बे से लेकर क्या कुछ कांग्रेस देख रही है?
कांग्रेस सब कुछ अच्छा देख रही थी, सब अच्छा ही चल रहा था, सब यही, ये तो हवाई जहाज भी इनने बनाए, सुई भी इनने बनाई, सब इन्होंने करा है। ये इंदौर की जो दादागिरी की राजनीति चल रही है, ये दादागिरी की राजनीति बंद होना चाहिए। जो दो कतिपय नेता हैं, आपने भू माफिया देखे, खनन माफिया देखे, पर अब ये गौरव खराब हो गया माँ अहिल्या की नगरी का कि हमको राजनीति माफिया भी देखना पड़ गया इन गुंडों के बीच में।
मैं देश के विकास पे बात कर रहा हूँ कि जो मोदी जी ने कहा था दस साल पहले कि दो करोड़ नौकरियां हम हर साल देंगे, दस साल उनको हो गए हैं, तो अभी तक बीस करोड़ नौकरियां युवाओं को मिल जाना चाहिए।
एक सवाल लेते हैं
अब ये रेल बेच रहे हैं, सारी सारी जो भी हमारी संपदा थी जो कांग्रेस ने समय पे बनाई थी वो सब बेच देंगे, तो इनके पास मैनिफेस्टो में है क्या कि देंगे नौकरियां कैसे?
हिसाब मांग रहे हैं, हिसाब मांग रहे हैं। मैं एक सवाल हाँ आपसे ले लेता हूँ जी।
एक मिनट, बड़ी खुशी होती है जब पाकिस्तान को गाली बकते हैं, और हम तो भैया पैंसठ और इकहत्तर भी हमने जीता, हमने सुनो। अब भैया पहले इनके श्यामा प्रसाद मुखर्जी, इनके क्या कहते हैं आप उनको, आपके पार्टी के सबसे वरिष्ठ नेता हैं, अच्छी बात है, उन्होंने मुस्लिम लीग के साथ उन्होंने सरकार बनाई। वैसे समझौता अभी पहले उन्होंने बनाई, अभी उसी हिसाब से चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश के, उनके साथ मोदी जी ने, इनके ही घटक दल, वो कहते, सुनिए, वो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने क्या बोला कि भैया हम पाँच हजार रुपये महीना हर मस्जिद को देंगे और चार हजार रुपये हर चार परसेंट मुस्लिमों को नौकरी देंगे। इधर मोदी जी कुछ कहते हैं, उनके घटक दल कुछ और कहते हैं, मतलब वही वाली बात है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने बीजेपी के साथ कांग्रेस उस टाइम बनाई थी सरकार मुस्लिम लीग के साथ, और ये चंद्रबाबू नायडू के साथ
आपका सवाल।
ने जिस तरह से इलेक्ट्रल बॉन्ड में कोविशील्ड इन कंपनियों से एसबीआई के थ्रू जो पता चला चंदा लिया हुआ है, आपने जश्न बनाया, उसमें जश्न लगा के सब लोगों को कोविशील्ड लगा दिया, मोदी जी खुद कोवैक्सीन लगवा रहे हैं, और इसके बाद जो बल्ब की तरह लोग जा रहे हैं, आप गारंटी ले रहे हो, किसी परिवार की जिम्मेदारी ले रहे हो, आप गाय काटने वाली कंपनी से चंदा ले रहे हो और फिर हमें
बना।
चलिए चलिए जी जवाब ले लेते हैं जी, बताइए।
सिखा रहे हो।
कोविशील्ड और कोवैक्सीन के बारे में इनकी सारी बातें निराधार हैं। अगर साइंटिफिकली आप देखें तो आज ही मेदांता हॉस्पिटल के डॉक्टर साहब ने ये कहा है कि वैक्सीन लगे हुए तीन मही तीन साल से ज़्यादा हो चुके हैं, और अगर वैक्सीन नहीं लगा होता ना तो ये आज खड़े होकर इस तरह यहाँ बात नहीं कर रहे होते।
इनकी बात हो गई।
ये ये बोल रहे क्या किया भारतीय जनता पार्टी ने? एक मिनट, भारतीय जनता पार्टी ने ये किया कि आज ये जो आप मोबाइल वापर रहे हो, विश्व के अंदर हम आज इसके प्रोडक्शन के अंदर दूसरे नंबर पर, नहीं नहीं प्रोडक्शन के अंदर दूसरे नंबर पर। आज महंगाई दर यूपीए की सरकार के अंदर तेरह परसेंट थी, आज हमारी आठ परसेंट है, और खुदरा खुदरा दर जो है वो पांच परसेंट है।
जी बताइए।
देखिए, अगर ये 10 साल में कुछ काम किए होते तो प्रधानमंत्री जी मन से बताते कि हमने ये काम किया। वो ये तो नहीं बोलते कि मुसलमानों को एक मकान छीन लेंगे, एक दो कार है तो एक कार कांग्रेस छीन लेगी। एजेंडे पे कांग्रेस के बात नहीं करते, झूठ बोलते कि हमने कभी किसी एजेंडे में ये नहीं बोला कि ऐसा होगा, लेकिन प्रधानमंत्री ने सपा झूठ बोला और अपनी उपलब्धि की बात नहीं की।
चलिए, हाँ हेमंत जी,
दो दिन पहले प्रधानमंत्री ने बोला कि अडानी अंबानी का काला धन जा रहा है टेंपू भर भर के, तो मोदी जी को ये नहीं पता है कि काला धन अडानी अंबानी का ईडी सीबीआई कहाँ गई थी। ये मोदी को नहीं पता है कि अडानी अंबानी काला धन कर रहे हैं, तो काला धन की बात करने वाले उनका काला धन को नहीं रोक रहे, या अंदर से रू, रूम में पैसे ले रहे हैं और बाहर बता रहे हैं कि हम तो अडानी अंबानी के विरोधी हैं।
तो क्या आप क्या चाहते हैं, क्या चाहते हैं?
हम चाहते हैं ईडी सीबीआई से जांच क्यों नहीं हो रही है काला धन की, क्यों नहीं हो रही है? भारत
ये ये एक बड़ा महत्वपूर्ण विषय है। मुझे लगता है काले धन की बात उठती है और कह रहे हैं कि जांच होती नहीं है।
डीमोनेटाइजेशन, डीमोनेटाइजेशन मोदी जी लेके आए थे, तो काला धन के प्रति अगर किसी ने सबसे ज्यादा काम किया है तो वो ही लेके आए थे, है ना। वो इनके मुंह पे इतना बड़ा जवाब है कि उसके आगे वो कुछ बोल के बताएं उन्होंने क्या किया है। वो तो काले धन।
अरे सर मेरे को एक बात बताओ,
कि पंद्रह लाख देंगे। उन्होंने कहा था कि अगर मान लो इस, इस, इस देश के अंदर इतने भूमाफिया और इतने काले धन वाले हैं कि आज अगर बांटो तो पूरे देश में पंद्रह लाख बढ़ जाए। ये कभी नहीं कहा कि पंद्रह लाख देंगे। उसका उसका झूठा प्रोपेगेंडा इनने फैला गया। कांग्रेस का काम है झूठ बोलना, झूठ बोलना और इतनी जोर से बोलना कि झूठ सबको सही लगने लग जाए।
जी जी, ये कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार खत्म हुआ है मोदी राज में,
भ्रष्टाचार खत्म हुआ है। सबसे पहले तो इंदौर नगर निगम में करोड़ों लूट लिए, यही यही लूट लिए करोड़ों रुपए।
ये बड़ा मुद्दा है, ये बड़ा
एक बीजेपी का नेता नहीं बोला।
क्योंकि बीजेपी के पार्षद हैं,
नेता, अरे पार्षद भी है, इनके साथी कितने शामिल है।
उनसे उनसे सवाल ले लेता हूँ। चलिए नगर नगर जी
तीन तीन फॉर्च्यूनर है घर के आगे, जो कभी साइकिल ठेले पे चलते थे।
बीजेपी के पार्षद से सवाल लेती है। बड़ा बड़ा सवाल है, इंदौर के नगर निगम में जो घोटाला हुआ है, कैसे आप देखते हैं टेंडर घोटाला हुआ है?
निश्चित रूप से माननीय कैलाश विजयवर्गीय जी ने उस पर कहा है कि इसकी निष्पक्ष जांच होगी और दोषियों पर कार्रवाई की जाएगी। घोटाला उस समय उस उस समय आपकी सरकार ने चुनाव नहीं कराए थे और उस ये जो घोटाले की बात कर रहे हैं वो घोटाला हुआ था जब वहां पर वहां पर किस भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं थी, वहां पर प्रशासन चला रहा था, वो प्रशासन के समय हुआ था, भारतीय जनता पार्टी की सरकार के समय।
अरे सरकार आपकी थी, सरकार आपकी थी 2019 में, 18 और 19 में सरकार आपकी थी, उस वक्त घोटाला हुआ है।
2009 से घोटाले हैं, 2009 से लेकर सतत।
इनने इन्हें भ्रष्टाचारियों को इकट्ठा करने का एक प्रकोष्ठ खोला है, उसका अध्यक्ष कौन है ये बता दो आप। भ्रष्टाचारी प्रकोष्ठ का नहीं, बीजेपी बताए ना इसका अध्यक्ष कौन है।
आप बताइए।
आप सारे प्रकोष्ठों के अध्यक्ष है, अब सब भ्रष्टाचारी को एक ले लिया है, तो उस प्रकोष्ठ का अध्यक्ष कौन है?
चलिए ये सवाल जी,
मैं महिलाओं के लिए बोलना चाहता हूँ, भाजपा की भी मेरी बहनें हैं, मैं इनके लिए बोलना चाहता हूँ कि प्रधानमंत्री इतने ताकतवर क्यों नहीं, मणिपुर जाने में इनको डर क्यों लगता है? पाकिस्तान चले जाते हैं बिरयानी खाने, अमेरिका चले जाते हैं, मणिपुर क्यों नहीं जाते हैं?
मणिपुर क्यों नहीं जा रहे? महिलाओं से जवाब लेते हैं, मणिपुर क्यों नहीं जा रहे?
हमने महिलाओं के लिए हमेशा आवाज उठाई है, मोदी जी हमेशा मैं नारी शक्ति को सम्मान देते हैं।
आप सुनो, सच्चाई सुनो आप।
ये बात, ये, ये बात मणिपुर की कर रही है तो फिर कांग्रेस के लोग और विपक्ष के लोग जब प्रधानमंत्री बोल रहे थे तो सदन से वॉकआउट क्यों हुआ? और दूसरी बात, आज, आज ये मणिपुर मणिपुर चिल्ला रहे हैं, संदेश, संदेश खाली के अंदर बोलने में इनके मुंह में दही जम जाता है विपक्षों के अंदर, एक बार नहीं बोलते कि संदेश खाली के अंदर क्या हुआ।
महिला, महिलाओं के बारे में ये पार्टी क्या बोल देगी जिसका शीर्ष नेतृत्व तो महिला के बारे में इतनी अभद्र टिप्पणी हर मंच पे कर सकता है, हर एक ऐसा मंच नहीं छोड़ा है इन्होंने।
इस बार तो ये कह रहे हैं इंदौर में NOTA रिकॉर्ड बनाएगा, कांग्रेस उसकी कैंपेनिंग में लगी हुई है,
इनका एक अभियान है जो ये अपनी खुद की नाकामी को छुपाने के लिए चला रहे हैं।
NOTA कागज में रिकॉर्ड बनाएगा, आपकी हवा में रिकॉर्ड बनाएगा।
NOTA कुछ नहीं है यहाँ पर, NOTA की कोई बात ही नहीं है। हमारा प्रत्याशी वैसे ही विजय है, हमने काम किया है।
भाई साहब आप बात कर रहे हैं मणिपुर की, पर आप तो आपके अध्यक्ष को नहीं संभाल पा रहे हैं। महिलाओं के लिए कैसे शब्द यूज कर रहे हैं कि आपने आपके अध्यक्ष को रोका?
वो भी लेंगे। NOTA, NOTA पे कुछ जवाब दे दीजिए।
का पलटेगा लोटा साहब, ये इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो ये इनको कोई मुद्दा नहीं मिल रहा है, तो ये बस NOTA NOTA कर रहे हैं।
और ये है इंदौर के तमाम जनप्रतिनिधि। और चूंकि लोकसभा चुनाव का माहौल है और इस बीच में एक तरफ कांग्रेस NOTA को प्रमोट कर रही है तो दूसरी तरफ बीजेपी इंदौर में एक नए रिकॉर्ड बनाने का दावा कर रही है। लेकिन क्या कुछ होगा, 4 जून को जब नतीजे यहाँ पर सामने आएंगे उस वक्त कहीं न कहीं यहाँ पर पता लगेगा कि आखिर इंदौर में हुआ क्या है और इंदौर में आखिर राजनीति का ऊंट किस करवट बैठा है। फिलहाल हमारी खास पेशकश में इतना ही। अगली बार फिर मिलेंगे बहस गरम के खास एपिसोड में कुछ नए मेहमानों के साथ में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और ताजा तरीन खबरों के लिए जुड़े रहिए बंसल न्यूज के साथ। नमस्कार।